उत्तर प्रदेश के हरदोई के गोपामऊ कस्बे में 24 दिन पहले दफनाए गए युवती के शव को डीएम के आदेश पर कब्र खोद कर निकाला गया है। आपको बता दें कि महिला के पिता ने ससुराल वालों पर दहेज के लिए सुनियोजित ढंग से हत्या करने की रिपोर्ट टडियावा थाने में दर्ज कराई थी। 8 जनवरी को रात तबरेज और आसमा हरदोई से कार से जा रहे थे। संदिग्ध हालात में कार हरदोई सीतापुर मार्ग पर सिकरोहरी पुल के निकट नहर में गिर गई थी, जिसमें आसमा का पति डूबने से बच गया था और आसमा की डूबने से मौत हो गई थी। 10 जनवरी को आसमा का शव घटनास्थल से लगभग 33 किलोमीटर दूर कछौना कोतवाली क्षेत्र के गोहानी पुल के निकट मिला था। 11 जनवरी को पोस्टमार्टम के बाद शव लालपीर कब्रिस्तान में दफन कर दिया गया था। पिता नूर हसन ने ससुराल वालों पर सुनियोजित तरीके से आसमा की हत्या का आरोप लगाया था। पिता नूर हसन की शिकायत पर गैर इरादतन हत्या, दहेज उत्पीड़न आदि की धाराओं में ससुराल वालों पर रिपोर्ट दर्ज की गई थी। नूर हसन ने डीएम की प्रार्थना पत्र देकर शव का दोबारा पोस्टमार्टम कराने की मांग की थी। डीएम के निर्देश पर शव कब्र से निकालकर दोबारा पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया।
पोस्टमार्टम के लिए सर बॉडी निकाली जा रही है कब्र से। सर क्या है ये पूरा मामला सर?
जिस प्रकरण की आप बात कर रहे हैं इसमें दहेज मृत्यु में अभियोग पंजीकृत है और आपको ज्ञात होगा कि जिसमें एक महिला और उनके पति गाड़ी से जा रहे थे अहरौरी गांव में और उनकी गाड़ी नहर में गिर गई थी। इसी प्रकरण में वादी पक्ष की ओर से ये शिकायत की गई थी कि उनकी बहन का रिपोस्टमार्टम किया जाए। सक्षम आदेशोपरांत उनका रिपोस्टमार्टम कराया जा रहा है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.